हलो फ्रेंड्स वल्कम टो माई चैनल दोस्तों अभी गर्मी का मौसम चल रहा है और गर्मियों में मच्छडों का आना आम बात है गर्मी के मौसम में मच्छड बहुत ही ज़्यादा आते हैं हम कितना भी अपने बच्चों को बचा कर रख ले कभी न कभी उनको काठी लेते हैं और जब मच्छड बच्चों को काठते हैं तो तुरंद बच्चों को लाल लाल हो जाता है और वहां सूजन हो जाता है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि बच्चे बहुत ही नाजुक होते हैं उनका स्कीन बहुत ही नाजुक और सॉफ्ट होता है मच्छड के काटने के बाद जो सरीर पे बच्छों के लाल-लाल हो जाते हैं सूजन हो जाता है उदेखने में बहुत ही खराब लगता है और बच्छों को उसे बहुत ही प्रॉब्लम होती है उनको दर्द भी होता है साथ में बहुत खुजली भी होती है अभी मैं आपको एक बहुत ही आसान सा एक नुस्खा बताने वाली हूँ जिसके यूज़ चे मच्छड के काटे हुए निसान और सुजन को बहुत ही जल्दी कम कर देता है और बहुत ही जल्द ठीक भी हो जाता है उस नुस्खे को जानने से पहले वीडियो को लाइक कर लीजे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे वीडियो अच्छा लगे तो सेयर जरूर करें इस नुस्खे के लिए आपको लेना है बस एक चीज वो है साबुन जी हाँ साबुन आपको बहुत ही अजीब लग रहा होगा कि साबुन से कैसे ठीक हो सकता है लेकिन ये कीन मानिए ये मेरा खुद का आजमाया हुआ नुस्खा है ये बहुत जल्दी काम करता है अब आप सोच रहे होंगे साबुन का यूज कैसे करना है साबुन को कुछ देर के लिए किसी बरतन या मग में पानी में भीगा कर रख देना है ध्यान रहे साबुन केमिकल फ्री हो जैसे कि आप बेबी सोप यूज कर सकते हैं क्यूंकि बेबी सोप जो होता है वो केमिकल फ्री होता है बचों के लिए ज़्यादा खुस्पुदार साबुन ना यूज करें उस साबुन वाले पानी को लेकर मच्छड के काटे हुए जगहों पर रगड़ना है स्रीप चार से पांच मिनट ही रगड़ना है और फिर पांच मिनट बाद पानी से धोकर साफ कर लेना है ये आपको बहुत ही अजीब लग रहा होगा पर ये बहुत ही कारिगर नुस्खा है इससे बहुत ही जल्दी रेडनेस, सूजन और खुजली खत्म हो जाता है एक बात का ध्यान रखिएगा जहां मच्छर काटा है वहाँ बच्चों को खुजली नहीं करने देना है ये काफी असरदार नुस्खा है आप एक बार के यूज में ही असर देखेंगे अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और सेयर जरूर करें साथे मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले ऐसे और जनकारी वारे वीडियो के लिए बच्चों से रिलेटेड मेरे चैनल पे और भी बहुत सारे वीडियो जैं अलग-अलग टॉपिक पे आप जाकर मेरे चैनल पे सारे वीडियो ज देख सकते हैं और कुछ वीडियोज का लिंक पर नीचे description box में भी दे हूँ, आप चाहें तो वहां से भी देख सकते हैं अगर आपका कोई सवाल है तो नीचे comment box में पूछे, मैं आपके सवालों का जबाब जरूर दूँगी या अगर आप किसी topic पर वीडियो चाहते हैं तो नीचे comment box में लेखें, मैं आपके लिए topic पर वीडियो जरूर करूंगी Thank you, thanks for watching